लोकसभा चुनावों के बिगुल बजते ही हमीरपुर जिला कांग्रेस ने नई टीम तैयार कर दी है ताकि लोकसभा चुनावों में बीजेपी को टक्कर दी जा सके। फ़िलहाल नई कार्यकारिणी मेंपुराने लोगों को तरजीह दी गई है और जुझारू कर्मठ कार्यकर्ताओं को संगठन में जगह दी गई है। कांग्रेस जिला अध्यक्ष नरेश ठाकुर ने दावा किया है कि इन लोकसभा चुनावों में कांग्रेस चारों सीटों पर जीत हासिल करेगी। जिला कांग्रेस अध्यक्ष नरेश ठाकुर ने कहा कि नई जिला की कार्यकारिणी का गठन किया गया है और प्रदेशाध्यक्ष के दिशा निर्देशों अनुसार ही पूरी कमेटी गठित की गई है। उन्होंने कहा कि हमीरपुर संसदीय सीट में कांग्रेस प्रत्याशी को ज़्यादा से ज़्यादा वोटों से जीतने के लिए कांग्रेस कार्यकर्ता एकजुट होकर काम करेंगे।
देखिए जहाँ तक टिकट की बात है, ये कांग्रेस की जो हाईकमान है वो टिकट का फैसला करती है और अभी हिमाचल में काफ़ी समय है चुनावों के लिए, तो हमारी उम्मीद है कि हाईकमान जो है जल्दी ही टिकट तय कर देगी, जिससे जो कांग्रेस है वो पूरे जोर के साथ प्रत्याशी के साथ जो है वो चुनावी मैदान में उतर सके।
अध्यक्ष जी ऐसा क्या?
जहाँ तक टिकट किसको देना किसको नहीं देना, ये सारा जो कार्यक्षेत्र होता है वो हाईकमान के इस नेतृत्व में होता है और हाईकमान ही टिकट का फैसला करती है। मैं जिला अध्यक्ष होने के नाते संगठन की बात कर सकता हूँ, टिकट देना किसको नहीं देना वो हाईकमान का अपना कार्यक्षेत्र है, वो हाईकमान ही तय करेगी।
गौरतलब है कि इस बार के विधानसभा चुनावों में हमीरपुर जिला में पाँच में से तीन सीटों पर कांग्रेस का कब्जा होने पर जिला कांग्रेस उत्साहित है और लोकसभा चुनावों के लिए भी कांग्रेस ने कमर कसते हुए अब नई कार्यकारिणी का गठन करके चुनावों के लिए पूरी तरह से डट गई है ताकि हमीरपुर संसदीय सीट पर कब्जा किया जा सके।